कि नमस्कार के हर्याना पे आप सभी का स्वागत है और आज अब मैं खड़ा हूं इस समय वार्ड नंबर 9 में जहां पे आपको मैं दिखा देना चाहता हूं कि यह शहर का पूरा का पूरा कच्रा यहां पे इकठा होता है कुड़ा करकट का एक प्लांट यहां पे लगाया गय और यहां अचानक आग लग गई है और आग लगने के कारणों का भी कोई पता ने चल पाया कि आखिर क्यों लग लेकिन किसी भी तरह की अन्होनी घटना ना हो जाए उससे बचने के लिए यहां के स्थानिया निवाशियों ने फायर ब्रिगेड को कॉल किया और फायर ब्र प्लास्टिक और यह जो गासफूस पड़ा हुआ है यह सारा का सारा जल रहा है आप देख सकते हैं कि इस तरह से पूरे एरिये के अंदर धुआ दोर हो रखा है पूरा दुआ पूरे एरिये के और फैल चुका है अगर थोड़ा समय और आगे लेकर के जाना चाहूं तो इस के साथ में लोगों के घर भी बनाए हुए है तो अगर यह आग ज्यादा बढ़ जाए तो इन घरों को भी नुकसान हो सकता है अगर इसकी में दूसरी तरफ वहां लेकर आपको दिखाना चाहूं तो आप देख सकते हैं कि वहां भी दूहां ज्यादा होने के कारण जो दृ जाती है तो उनके घरों तक भी नुकसान होने का अंदेशा जाहिर सी बात है लोगों के घरों को नुकसान भी हो सकता है तो यहां पर आया कुछ गतंघ का है कि यह तो लगी कैसे कितना नुक्सान हो सकता है साग के वजह से पताया कि आग कैसे लगी और कितना नुक्सान इसे अंतों जब खाना खाने आए अब घर पड़ तो देखा दुआ निकल रहा है यह कब से शिलगी यह बता नहीं आपर फूस ही फूस कहीं को इपीने वारा या को इख सब्सक्राइब कर दो जल्दी बुजाओ और बहुत बड़ा नुक्सान हो जाएगा सर आपने कब देखा कि आग लगी हुए और कितनी ज्यादा चुकिया कितना नुक्सान इससे होने की संभावना हो तो मैंने देखा कि यहां से दुआ उठ रहा है मैं अचानक आगे देखा को यह गंदगी जो डेहरें उनमें आग लगी थी मैंने तुरंत फायर ब्रिगेड को फोन किया मेरे को लगा भी आवा ते चल रहे हैं इसे आग फैल सकती हो नुक्सान हो सकते हालां कि कोई अभी तक नुक्सान की घटना नहीं है और फायर ब्रिगेड भी आ गई है जल्द की तारें भी हैं आग लगने का कारण यह भी हो सकता है कि यहां पर शोट सर्कुट हुआ होगा और उसकी को चिंगारी नीचे गिरी होगी नीचे जस्ट आप देख रहे हैं कि यहां पर गासपूस और कूडा कच्रा पड़ा हुआ है प्लास्टिक के पोलिथीन के बैक्स व भावना कुल मिला करके जताई जा रही है लेकिन यहां के ग्रामेडों जो स्थानिय निवासी हैं उनका कहना है कि जब उन्हें पता चला कि यहां पर आग लगी हुई है तो किसी भी तरह की अन्होनी गटना से बचने के लिए उन्होंने फाइर ब्रिगेड को फोन किया और कैमरा से योगी मुकेश बैनिवाल के साथ रमेश जाखड के हर्याना